Hello everyone, welcome to our channel. आज हम आपके लिए लाए हैं 10th क्लास हिस्ट्री का लेसन नंबर फर्स्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। टेक्सुअल क्वेश्चन मैं करवा चुकी हूँ, आज मैं करवाने जा रही हूँ अदर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि 1848 रेवोल्यूशन ऑफ लिबरल्स का क्या मतलब है। लिबरल्स ने जो विद्रोह किया था, जो रेवोल्यूशन करा था, उसका क्या मतलब है जो 1848 में हुआ था, और उसके पॉलिटिकल, सोशल और इकोनॉमिक आइडियाज़ क्या थे जिन्होंने इन लिबरल्स को सपोर्ट करा था। ठीक है, अब 1848 में क्या हुआ, लिबरल्स ने एक रेवोल्यूशन करा, एक विद्रोह करा, एक ठीक विद्रोह करा जिसमें क्या था, जो वेरी काफ़ी जो नेशनल मूवमेंट्स थी उनकी, उनको मिडिल क्लास लोगों ने हेल्प करी, मतलब मिडिल क्लास लोगों ने बढ़ चढ़ कर भाग लिया। इन मिडिल क्लास लोगों के अलावा जो एजुकेटेड मिडिल क्लास लोग थे, इनके साथ साथ जो गरीब लोग थे, अनएम्प्लॉयड और जो स्टार्विंग पीजेंट्स थे, जो किसान थे और जो वर्कर्स थे, इन सब ने इस, इस रिवोल्ट में क्या किया था, इस रेवोल्यूशन में क्या क्या किया था, बढ़ चढ़ कर भाग लिया था। ठीक है, अब क्या हो गया था, while the in country like जैसे फ्रांस में क्या हुआ, फूड शॉर्टेज होगी, मतलब काफ़ी खाना कम पड़ गया और वाइड स्प्रेड अनएम्प्लॉयमेंट होगी 1848 में। ठीक है, अब 1848 में क्या हुआ, जैसे ही फ्रांस में फूड शॉर्टेज हुई और वाइड स्प्रेड अनएम्प्लॉयमेंट, लोग बेरोजगार होने लगे, तो 1848 में एक पॉपुलर अपराइजिंग हुई। ठीक है, और यूरोप के अदर पार्ट्स में हुई, जैसे Germany, Italy, Poland, Austro Hungarian empire, इन सब में भी क्या हुआ, पॉपुलर अपराइजिंग, मतलब विद्रोह की लहरें उठना शुरू हो गई। ठीक है, और मैन और वुमेन जो थे लिबरल मिडिल क्लास के, वो एक साथ हो गए, एकजुट हो गए और उन्होंने अपनी आवाज़ उठाई और डिमांड करी कि एक ऐसे नेशन स्टेट को बनाया जाए जो, जो किस पे बेस हो, पार्लियामेंट्री प्रिंसिपल्स पे बेस हो। ठीक है, सभी लोग एक साथ होके उन्होंने अपनी आवाज़ उठाई और डिमांड करी कि एक ऐसे नेशन को बनाया जाए, नेशन स्टेट्स को बनाया जाए जहाँ पर क्या हुआ कि पार्लियामेंट्री प्रिंसिपल के ऊपर, उस, उस सिद्धांत के ऊपर वो नेशन स्टेट क्या करे, वर्क करे। ठीक है, अब क्या हुआ, in Germany for example various political associations comprising middle class professional businessman and prosper artisan come together in Frankfurt. अब क्या हुआ कि जर्मनी में क्या हुआ कि प्रोफेशनल्स जो थे, बिजनेसमैन थे और जो प्रोस्पर आर्टिशियंस थे वो uh, एक साथ आ गए और उन्होंने फ्रैंकफर्ट में क्या किया, ऑल जर्मन नेशनल असेंबली को बनाया। ठीक है, इन सभी लोगों ने मिलकर क्या किया, ऑल जर्मन नेशनल असेंबली को बनाया। और इस क्या हुआ, दिस फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट, इन्होंने ये जो फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट थी, इन्होंने एक कॉन्स्टिट्यूशन को ड्राफ्ट करा। ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन को ड्राफ्ट करा जर्मन नेशन के लिए, कॉन्स्टिट्यूशन को ड्राफ्ट करा जर्मन नेशन के लिए, और जो किसके बेस पे था, सब्जेक्ट था parliament, subject to a parliament और हेडेड किया जाता था। इसको किसके द्वारा चलाया जाता था? मोनार्ची के द्वारा, ठीक है। अब ये जो सच liberals मूवमेंट जो थी वो वहाँ के जो कंजर्वेटिव फोर्सेस थी उनके द्वारा दबाई जाने लगी, ठीक है। अब लोगों ने डिमांड करी कि कोई ऐसी नेशन स्टेट बनाई जानी चाहिए जिस जो पार्लियामेंट्री प्रिंसिपल के ऊपर हो। फिर वहाँ पे फ्रैंकफर्ट में क्या हो गया कि ऑल जर्मन नेशनल असेंबली बनाई गई, उस नेशनल असेंबली के द्वारा एक कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट किया गया, ठीक है, और जिस जो मोनार्ची के बेस पे था और सब्जेक्ट था, और सब्जेक्ट टू पार्लियामेंट था, ठीक है। अब इन सभी जो मूवमेंट्स थी, liberals की जो मूवमेंट्स थी, उसको वहाँ की जो कंजर्वेटिव फोर्सेस थी उनके द्वारा दबाया जाने लगा, ठीक है। और जो ओल्ड ऑर्डर था उसको कभी भी रिस्टोर नहीं किया गया। अब जो मोनार्च था वहाँ का, उन्होंने रियलाइज किया कि जो जैसे विद्रोह होना फिर उसको दबाना जो है वो तब तक एंड नहीं हो सकता जब तक कि इनको जो लिबरल नेशनलिस्ट रेवोल्यूशनरीज थे इनको कंसेशन ग्रांट ना किया जाए। इसका मतलब कि जो वहाँ के राजा लोग थे उन्होंने ये रियलाइज़ कर लिया कि इनको ग्रांट कंसेशन, कंसेशन ग्रांट करना ही पड़ेगा हमें, तब जाकर जो लिबरल जो नेशनलिस्ट रेवोल्यूशनरीज हैं इनकी जो मूवमेंट है, रेवोल्यूशन जो है वो ख़त्म होगा, ठीक है। अब जो पॉलिटिकल और सोशल इकोनॉमिक आइडियाज़ थे लिबरल के, वो किसके ऊपर बेस्ड थे? डेमोक्रेटिक आइडियाज़ के ऊपर, ठीक है। जो डेमोक्रेटिक आइडल्स थे उनके ऊपर इनके जो भी पॉलिटिकल, सोशल और इकोनॉमिक आइडियाज़ थे वो बेस्ड थे, ठीक है। पॉलिटिकली वो क्या डिमांड करते थे? कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म, ठीक है। पॉलिटिकली वो क्या डिमांड कर लेते थे कि कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जाना चाहिए जिसका बेस क्या होना चाहिए? नेशनल यूनिफिकेशन, मतलब सभी स्टेट्स को एक किया जाना चाहिए और सभी स्टेट्स के पास क्या होना चाहिए? रिटन कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए जो कि और पार्लियामेंट्री एडमिनिस्ट्रेटेड सिस्टम होना चाहिए वहाँ का, वहाँ का पार्लियामेंट्री एडमिनिस्ट्रेशन होना चाहिए और वहाँ का जो कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए रिटर्न होना चाहिए, जैसे कि आज इंडिया में क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन रिटर्न है, ठीक है। और वो चाहते थे कि जो सोसाइटी क्लास वे बेस्ड जो पार्शलिटीज़ हैं, सोसाइटी में जो क्लास बेस्ड पार्शलिटीज़ चल रही हैं और जो बर्थ राइट पार्शलिटीज़ हैं उनको क्या कर दिया जाना चाहिए, ख़त्म। मतलब किसी भी इंसान को उसके क्लास के बेस पे या उसके बर्थ के बेस पे कोई भी राइट नहीं मिलना चाहिए, ठीक है। और जो बंधक किसान थे उनको उस प्रथा को भी क्या किया जाना चाहिए, ख़त्म। पहले क्या होता था कि कुछ लोग कर्ज लेते, जब वो कर्ज नहीं दे पाते थे तो वो उन जागीरदारों के घर में बंधक किसान के रूप में काम करना पड़ता उस उनको, ठीक है। उनकी पीढ़ियाँ भी यही सब करती थी ताकि वो उस कर्ज को ख़त्म कर सके, लेकिन इस प्रथा को ख़त्म कर दिया गया। इकोनॉमिक इक्वालिटी होनी चाहिए, और ठीक है, इन स, इन सभी को, इन, ये सभी क्या थे, वहाँ के लोगों की डिमांड्स थी, उनकी सोशल पॉलिटिकल जो एम्स थे यही थे, ठीक है। अब जो राइट टू प्रॉपर्टी है उसको होना चाहिए, राइट टू प्रॉपर्टी होनी चाहिए। और लिबरल जो कंसेप्ट था, नेशनल वेस्ट जो था उनका यही था, ठीक है। अब वो उन, उन्होंने एक तो बोला कि बंदा किसान ख़त्म होना चाहिए, बर्थ और क्लास के बेस पे किसी को भी वो नहीं होनी चाहिए, प्रेफरेंस नहीं होनी चाहिए। और फाइनली उन्होंने बोला राइट टू प्रॉपर्टी होनी चाहिए, ठीक है। और सभी को क्या होनी चाहिए, पॉलिटिकल, सोशल और इकोनॉमिक फ्रीडम होनी चाहिए। Thank you.